नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MSP Creators Hub की एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो के अंदर हम जिस नगर की बात करने वाले हैं वो है देवभूमि उत्तराखंड का सबसे प्रचलित स्थान, योग का केंद्र ऋषिकेश। ऋषिकेश उत्तराखंड के देहरादून जिले का एक नगर, हिंदू तीर्थ स्थल और नगर निगम तथा तहसील भी है। ये गढ़वाल हिमालय का प्रवेश द्वार और योग की वैश्विक राजधानी है। ऋषिकेश हरिद्वार से 25 किलोमीटर उत्तर में तथा देहरादून से 43 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। हिमालय का प्रवेश द्वार ऋषिकेश जहां पहुंचकर गंगा पर्वतमालाओं को पीछे छोड़ समतल धरातल की तरफ आगे बढ़ती है। ऋषिकेश का शांत वातावरण कई विख्यात आश्रमों का घर है। उत्तराखंड में समुद्र तल से 1360 फीट की ऊंचाई पर स्थित ऋषिकेश भारत के सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है। हिमालय की निचली पहाड़ियों और प्राकृतिक सुंदरता से घिरे इस धार्मिक स्थान से बहती गंगा नदी इसे अतुल्य बनाती है। ऋषिकेश को केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री का प्रवेश द्वार माना जाता है। कहा जाता है कि स्थान पर ध्यान लगाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। हर साल यहाँ के आश्रमों के बड़ी संख्या में तीर्थ यात्री ध्यान लगाने और मन की शांति के लिए आते हैं। विदेशी पर्यटक भी यहाँ आध्यात्मिक सुख की चाह में नियमित रूप से आते रहते हैं। दोस्तों, देवभूमि उत्तराखंड या ऋषिकेश मात्र का ही अगर विवरण करने जाएं तो शायद पूरा जीवन कम पड़ जाए इसके विवरण के लिए। आज का वीडियो ऋषिकेश की एक प्रस्तावना मात्र है। धीरे धीरे इसके और भी खंडित वीडियो बनेंगे जिसके अंदर छोटी छोटी जगहों की विस्तृत जानकारी आपको प्राप्त होगी। फिलहाल अगर आप ऋषिकेश उत्तराखंड या कहीं से भी हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि ये वीडियो आगे पहुंचे। वीडियो में आगे जानते हैं ऋषिकेश के बारे में कुछ प्रचलित कथाएं हैं। माना जाता है कि समुद्र मंथन के दौरान जब विष निकला तो शिवजी ने वो विष इसी स्थान पर पिया था। विष पीने के बाद उनका गला नीला पड़ गया और उसके बाद उनका नाम neelkanth महादेव हो गया। एक अन्य अनुश्रुति के अनुसार भगवान राम ने वनवास के दौरान यहाँ के जंगलों में अपना समय व्यतीत किया था। रस्सी से बना लक्ष्मण झूला इसका प्रमाण माना जाता है। विक्रम संवत 1960 में लक्ष्मण झूले का पुनर्निर्माण किया गया। यह भी कहा जाता है कि ऋषि रैभ्य ने यहाँ ईश्वर के दर्शन के लिए कठोर तपस्या की थी। इसी के साथ ही समय समय पर कई सारे महान ऋषि मुनियों ने यहाँ पर मन की शांति और आध्यात्मिक शांति के लिए कठोर तपस्याएं की है। आइए जानते हैं ऋषिकेश के अंदर घूमने लायक जगहें कौन-कौन सी है, यहाँ पर आप क्या-क्या देख सकते हैं। एक ही वीडियो के अंदर इस सब को सम्मिलित करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन कुछ प्रसिद्ध स्थानों के बारे में आपको बता देते हैं। सबसे पहले आता है ऋषिकेश का प्रसिद्ध लक्ष्मण झूला। गंगा गंगा नदी के एक किनारे को दूसरे किनारे से जोड़ता यह झूला नगर की विशिष्ट पहचान है।
इसे विक्रम संवत उन्नीस सौ छियानवे में बनवाया गया था। कहा जाता है कि गंगा नदी को पार करने के लिए लक्ष्मण झूले ने स्थान पर जूट का झूला बनवाया था और झूले के बीच में पहुँचने पर वह हिलता हुआ प्रतीत होता है। साढ़े चार सौ फीट लंबे इस झूले के समीप ही लक्ष्मण और रघुनाथ जी का मंदिर है। झूले पर खड़े होकर आसपास के खूबसूरत नज़ारों का आनंद लिया जा सकता है। लक्ष्मण झूले के समान राम झूला भी नज़दीक में स्थित है। ये झूला शिवानंद और स्वर्ग आश्रम के बीच बना हुआ है, इसलिए इसे शिवानंद झूले के नाम से भी जाना जाता है। ऋषिकेश में गंगा जी के किनारे की रेत बड़ी ही नर्म और मुलायम है। इस पर बैठने से यह माँ की गोद जैसा प्रतीत होता है। यहाँ बैठकर दर्शन करने मात्र से ही हृदय में असीम शांति और रामत्व का अनुभव होता है। ऋषिकेश में कई सारे घाट हैं, जिनमें से एक प्रसिद्ध घाट त्रिवेणी घाट है। ऋषिकेश में स्नान करने का यह प्रमुख घाट है, जहाँ प्रातः काल में अनेक श्रद्धालु पवित्र गंगा नदी में डुबकी लगाते हैं। कहा जाता है कि स्थान पर हिंदू धर्म की तीन प्रमुख नदियों का संगम होता है, जो गंगा, यमुना और सरस्वती। इसी स्थान से गंगा नदी दाईं ओर मुड़ जाती है। गोधूली बेला में यहाँ की नियमित पवित्र आरती का दृश्य अत्यंत आकर्षक होता है। शाम को त्रिवेणी घाट पर आरती का दृश्य एक अलग आकर्षक एवं असीम शांतिदायक होता है। उसके बाद आता है स्वर्गाश्रम। स्वामी विशुद्धानंद जी द्वारा स्थापित यह आश्रम ऋषिकेश का सबसे प्राचीन आश्रम है। स्वामी जी को काली कमली वाले नाम से भी जाना जाता है। इस स्थान पर बहुत से सुंदर मंदिर बने हुए हैं। यहाँ खाने पीने के अनेक रेस्टोरेंट और यहाँ केवल शाकाहारी भोजन परोसे जाते हैं। आश्रम के आसपास हस्तशिल्प के सामान की बहुत सारी दुकानें हैं। जैसा कि आपको पूर्व में बताया है, लगभग 5500 फीट की ऊंचाई पर स्वर्ग आश्रम की पहाड़ी की चोटी पर neelkanth महादेव मंदिर है, जहां पर भगवान शिव ने विषपान किया था और उन्हें neelkanth के नाम से जाना गया। मंदिर परिसर में पानी का एक झरना भी है, जहां भक्तगण मंदिर के दर्शन करने से पहले स्नान करते हैं। इसके साथ ही यहाँ भरत जी का मंदिर है, कैलाश निकेतन मंदिर है, वशिष्ठ जी की गुफा है और गीता भवन। राम झूला पार करते ही गीता भवन है, जिसे विक्रम संवत 2007 में श्री जयदयाल जी गोयन्दका द्वारा बनवाया गया था। यह अपनी दर्शनीय दीवारों के लिए प्रसिद्ध है। यह रामायण महाभारत के चित्रों से सजी दीवारें स्थान को आकर्षक बनाती है। यहाँ एक आयुर्वेदिक डिस्पेंसरी और गीता प्रेस गोरखपुर की शाखा भी है। प्रवचन और कीर्तन मंदिर की नियमित क्रियाएं हैं। शाम को यहाँ भक्ति संगीत के आनंद लिया जा सकता है। तीर्थ यात्रियों के ठहरने के लिए यहाँ सैकड़ों कमरे हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर छोटे-छोटे फूलों के बागान भी हैं, कई हॉस्पिटलें भी हैं। इसके साथ ही यहाँ पर योग के लिए और मानसिक शांति के लिए जो लोग मानसिक रूप से पीड़ित हैं, थोड़े बहुत डिप्रेशन में गए हुए हैं, इन उनके लिए ऐसे ऐसे योग के केंद्र बने हुए हैं जिससे वो अपने आप को पुनः अस्तित्व में ला सकते हैं। अब ऋषिकेश पहुँचे कैसे? देहरादून यहाँ का निकटतम हवाई अड्डा है और रेल मार्ग के लिए ऋषिकेश से जो शहर है वो पाँच किलोमीटर दूर पड़ता है और ऋषिकेश शहर के लिए भी यहाँ पर rishikesh आखिरी स्टेशन है वैसे रेलवे के लिए, उसके बाद पहाड़ शुरू हो जाते हैं, तो rishikesh के आगे रेलवे लाइन नहीं है। और यहाँ इसी से हम समझ सकते हैं कि rishikesh को क्यों देहरादून या फिर पहाड़ों की नगरी का प्रवेश द्वार कहा जाता है। यहाँ से विस्तृत रूप से हिमालय शुरू होता है। समतल भूमि rishikesh तक ख़त्म हो जाती है। rishikesh के बाद सिर्फ घनघोर पहाड़ हैं जो धीरे-धीरे ऊंचाइयों की तरफ बढ़ते जाते हैं और आकाश को छूते हुए सफ़ेद पहाड़ दिखते हैं। तो दोस्तों फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर rishikesh की प्रस्तावना आपको दे दी गई है। आज की इस वीडियो के अंदर rishikesh के बारे में इतना ही बताएंगे, लेकिन ये इस वीडियो का अंत नहीं माना जाएगा। rishikesh के अंदर भी बहुत सारी जगह ऐसी है जिस पर एक एक डेडिकेटेड वीडियो बन सकता है। इसके साथ ही uttarakhand में भी बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जो आज तक किसी को बताई नहीं गई है, तो उनके ऊपर भी वीडियोस बनेंगे। ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर से कीजिएगा और उनके साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। वीडियोस के अंदर कोई भी आपको सुधार के सुझाव लगते हों, आपको लगता है आपके आसपास कोई ऐसी जगह है जिस पर वीडियो बन सकता है, तो वो भी कमेंट के अंदर लिख दीजिए। और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए MSP Creators Hub को भी सब्सक्राइब कीजिए।